आज मैं कच्चे अंडे से बहुत ही अमेजिंग एकदम नई यूनिक रेसिपी बनाना बताऊंगी। इस तरीके से एक बार आप अंडे की इस रेसिपी को बनाकर देख लेना फ्रेंड्स, गारंटी से कहती हूँ खाने के बाद मुंह से वाह वाह निकलेगा।
तो हेलो my lovely friends, मैं हूँ रिंकू और स्वागत है आपका मेरे चैनल APNA KITCHEN में। तो फिर देरी किस बात की, चलिए फटाफट से मिलके बनाते हैं इस मजेदार सी रेसिपी को।
तो अंडे की इस सुपर डिलीशियस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हम कढ़ाई में ले लेंगे दो बड़ा चम्मच तेल और इसे अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल गर्म होने पर इसमें डाल देंगे हाफ टी स्पून साबुत जीरा और इसे हल्का सा भुन जाने देंगे। फिर इसमें डाल देंगे दो मीडियम साइज का बारीक कटा हुआ प्याज। गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम टू हाई रखेंगे और मीडियम टू हाई फ्लेम पर प्याज को तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि प्याज का कलर बढ़िया से गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो जब तक प्याज फ्राई हो रहा है तब तक फटाफट हम मसाला रेडी कर लेंगे। तो इसके लिए एक मिक्सर जार में ऐड करेंगे एक चम्मच पपी सीड्स यानी कि खसखस। खसखस इसमें बहुत ही अमेजिंग टेस्ट लेकर आता है। फिर इसमें डाल देंगे चार से पाँच छीली हुई लहसुन की कलियाँ, एक इंच कटे हुए अदरक के टुकड़े, एक लौंग, एक छोटी इलायची हरी इलायची और एक इंच दालचीनी के टुकड़े, दो हरी मिर्च, एक छोटे साइज़ के प्याज को रफली चॉप करके ऐड कर देंगे और एक मीडियम साइज़ के टमाटर को मोटे टुकड़ों में काट करके डाल देंगे। फिर इसमें डाल देंगे एक चम्मच धनिया, आधा चम्मच जीरा, आठ से दस काली मिर्च के दाने। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और मसालों को पीस करके एकदम स्मूथ पेस्ट तैयार करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मसालों को मैंने पीस लिया है और आप देख सकते हैं मसालों को हमें इस तरीके से एकदम महीन पीसना है, है ना। तो ये हमारा एकदम फ्रेश मसाला रेडी है। अभी इसे साइड में रखते हैं। अब हम चलते हैं प्याज की तरफ। तो इधर प्याज भी हमारा बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गया है। आप देख सकते हैं इसका कलर बहुत ही बढ़िया गोल्डन ब्राउन हो गया है, है ना। तो बस प्याज को हमें इतना ही फ्राई करना है, इससे ज़्यादा डार्क नहीं करना है। अब हम इसमें डाल देंगे पीसा हुआ मसाला पेस्ट और जार में थोड़ा सा पानी डालकर क्लीन करते हुए इसी में ऐड कर लेंगे। साथ ही में डाल देंगे हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। ये तीखा कम होता है और इससे कलर बहुत अच्छा आता है। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम गैस का फ्लेम इस टाइम एकदम लो रखेंगे। लो फ्लेम पर मसालों को ढक करके दो से तीन मिनट तक भूनेंगे। तो जब तक मसाले भून रहे हैं तब तक फटाफट हम क्या करते हैं, दूसरी तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने लिए हैं पाँच कच्चे अंडे। अंडे आप अपने ज़रूरत के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जितना आपको ज़रूरत हो। अब हमें चाहिए इस तरीके का प्लेन तल वाला प्लेट और इसमें ऐड करेंगे हाफ टी स्पून तेल। तेल को अच्छे से प्लेट में फैला देंगे, यानी प्लेट को हमें अच्छे से तेल से ग्रीस कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने प्लेट को अच्छे से तेल से ग्रीस कर लिया है, ये देखिए। अब हम क्या करेंगे, एक अंडा लेंगे और इसको फोड़ करके एक छोटी सी कटोरी में ऐड कर लेंगे। अब अंडे वाली इस कटोरी को उठाएंगे और तेल से ग्रीस की हुई प्लेट में इसे डाल देंगे ऐसे।
इसी तरीके से एक एक कर कर सारे अंडे को बारी बारी से कटोरी में फोड़ लेंगे और एक एक कर कर सारे अंडे को हम तेल से ग्रीस की हुई प्लेट में डालते जाएँगे। अब मेरे बहुत से प्यारे प्यारे भाई बहन के मन में ये सवाल उठेगा कि ये सब करने की क्या ज़रूरत है, डायरेक्ट तेल से ग्रीस की हुई प्लेट में नहीं हम अंडों को फोड़ सकते हैं। बिल्कुल फोड़ सकते हैं फ्रेंड्स, लेकिन ऐसा है ना कोई कोई अंडे ख़राब निकल जाते हैं, तो रिस्क नहीं लेना है। एकदम अंडे फ्रेश यूज़ करें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। और इसी तरीके से कटोरी में फोड़ करके पहले चेक कर लीजिए, उसके बाद तेल से ग्रीस की हुई प्लेट में ऐड करें। तो अगर आपको मेरा यह सजेशन अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। तो यहाँ पे मैंने पांचों अंडों को फोड़ करके ऐड कर लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च, एक चुटकी नमक, एक चुटकी काली मिर्च और एक चुटकी लाल मिर्च। अभी इसे साइड में रखेंगे और अब हम चलते हैं मसाले की तरफ। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मसालों को भूनते हुए मुझे दो मिनट हो गए हैं और मसाले हमारे फिफ्टी परसेंट तक भुन गए हैं, है ना। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे वन फोर्थ कप पानी और इसे अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ पे मैंने देखिए इसे अच्छे से मिला लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसके सेंटर में रखेंगे एक छोटी सी कटोरी। कटोरी की जगह पर आप चाहें तो स्टैंड भी रख सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, कटोरी में पानी भर देंगे आधा कटोरी तक, ताकि कटोरी इधर उधर हिले ना। इसके ऊपर हम इस तरीके से देखिए अंडे रख देंगे, जिसको हमने फोड़ करके तेल से ग्रीस की हुई प्लेट में रखा था। अब इसे ढक करके लो फ्लेम पर पाँच से सात मिनट तक स्टीम होने देंगे। तो पाँच से सात मिनट हो गए मुझे इसे ढक करके लो फ्लेम पर स्टीम करते हुए। और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, अंडे हमारे बहुत ही अच्छे से स्टीम हो गए हैं, मतलब हंड्रेड परसेंट कुक हो गए हैं। देखिए नाइफ में बिल्कुल भी चिपक नहीं रहे हैं, आप नाइफ से भी इस तरीके से चेक कर सकते हैं। तो चलिए इसे केयरफुली हटाकर साइड में रखते हैं। अब एक कटोरी में जो पानी है ना, इसी में ऐड कर देंगे और कटोरी के पीछे जो मसाले लगे हुए हैं इस तरीके से क्लीन कर लेंगे और इस कटोरी को हटा देंगे। अब इन सभी को अच्छे से मिला लेंगे। तो इस तरीके से आप अंडों को जब स्टीम करेंगे ना फ्रेंड्स, तो टाइम और गैस दोनों की बचत होती है। और आप देख सकते हैं मसाले भी हमारे बहुत ही अच्छे से भुन जाते हैं, इसे बाद में अलग से भुनने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अब हम इसमें डाल देंगे एक कप ग्रेवी के लिए पानी और इसे अच्छे से मिला लेंगे और गैस का फ्लेम हाई करके इसमें एक उबाल आने तक वेट करेंगे। तो जब तक ग्रेवी में उबाल आ रहा है, इधर अंडे भी हमारे बहुत ही अच्छे से ठंडे हो गए। इसे मैंने फ़ैन के नीचे रख दिया था। अब हम इसे कट करेंगे। तो सबसे पहले हम इस पर इस तरीके से सीधा सीधा कट लगाएंगे, फिर इसी तरीके से घुमा करके बीच से फिर से सीधा सीधा कट्स लगाएंगे। यानी अंडों को हमें इस तरीके से आठ भाग में डिवाइड कर लेना है। अब एक एक कर कर इस तरीके से उठाते जाएंगे और इसे उबलते हुए ग्रेवी में ऐड करते जाएंगे। तो हमने प्लेट को तेल से अच्छे से ग्रीस कर दिया था ना, तो अंडे बहुत ही आराम से निकल जाते हैं, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती है, बिल्कुल भी चिपकते नहीं हैं। ये देखिए, तो मैंने सारे अंडे को ग्रेवी में डाल दिया है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पर इसे ढक करके छः से सात मिनट तक पकाएंगे।
फ्रेंड्स, एक प्यारा सा रिक्वेस्ट है आपसे, अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो के नीचे एक लाइक का बटन दिया गया है, उसे क्लिक करें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ऐसी ही सुपर डुपर डिलीशियस रेसिपीज देखते रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
तो छः से सात मिनट हो गए मुझे इसे ढक करके मीडियम फ्लेम पर पकाते हुए।
और ये लीजिए friends, wow look at this friends, हमारी सुपर से भी ऊपर टेस्ट वाली, आप इसे बिना झंझट वाली anda curry बोल सकते हैं, एकदम अलग डिफरेंट तरीके से नए टेस्ट में। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया और अच्छे से मिला लेंगे। अब हम गैस का फ्लेम बंद करके इसे ढक देंगे दो से तीन मिनट के लिए। उसके बाद हम इसे सर्व करेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, तैयार है हमारी सुपर डुपर डिलीशियस anda curry एकदम नए तरीके से नए टेस्ट में। तो देखिए ना फ्रेंड्स, इसे बनाना कितना आसान है और खाने में इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लगता है। तो हर बार वही घिसी पिटी स्वाद वाली anda curry खाकर बोर हो गए हैं, तो इस नए तरीके से थोड़ा अलग डिफरेंट तरीके से anda curry बनाकर देखना फ्रेंड्स, ये रेसिपी आपको और आपके फैमिली को बहुत पसंद आएगी। आप इसे रोटी से खाइए या पराठा से या फिर प्लेन राइस के साथ, सबके साथ ये खाने में बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस लगती है। तो फ्रेंड्स, रेसिपी को ट्राई करें, पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और इस रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही बहुत ही अमेजिंग एकदम नई यूनिक रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.